हेलो स्टूडेंट्स, आज 7 अप्रैल 2019 है और आज का मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, नासकॉम के नए चेयरमैन कौन बने हैं? तो इसके नए चेयरमैन बने हैं केशव मुरुगेश। ऑप्शन ए सही उत्तर है। केशव मुरुगेश जो हैं इससे पहले नासकॉम के वाइस चेयरमैन थे, अब चेयरमैन बने हैं। किसकी जगह? रिषद प्रेम जी की जगह इन्हें चेयरमैन बनाया गया है। अब नए वाइस चेयरमैन कौन बने हैं? यू बी प्रवीण राव बने हैं नासकॉम के नए वाइस चेयरमैन। नासकॉम के बारे में जान लीजिए। फुल फॉर्म होता है national association of software and services companies. इसकी स्थापना 1 मार्च 1988 को की गई थी। हेडक्वार्टर नोएडा में है। वर्तमान में इसके प्रेसिडेंट हैं देवजानी घोष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बैंक बोर्ड ने इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस और किस बैंक के विलय को मंजूरी दे दी है? लक्ष्मी विलास बैंक और इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस को विलय की मंजूरी दे दी है बैंक बोर्ड ब्यूरो ने। विलय के बाद इसका नाम हो जाएगा इंडिया बुल्स लक्ष्मी विलास बैंक। हालांकि अभी आरबीआई की मंजूरी नहीं मिली है, सिर्फ बैंक बोर्ड ब्यूरो ने इसकी मंजूरी दी है। अच्छा, बैंक बोर्ड ब्यूरो के चेयरमैन कौन है? भानु प्रताप शर्मा है। अब हम इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस और लक्ष्मी विलास बैंक इन दोनों के बारे में जान लेते हैं। इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस जो है भारत का दूसरा सबसे बड़ा हाउसिंग फाइनेंस कंपनी है। इसकी स्थापना 2000 में की गई थी। हेडक्वार्टर गुड़गांव में है। फाउंडर एंड चेयरमैन है Sameer Gehlaut, MD and vice chairman है गगन बंगा। लक्ष्मी विलास बैंक की स्थापना 1926 में की गई थी। हेडक्वार्टर चेन्नई में है क्योंकि ये तमिलनाडु का बैंक है। एमडी एंड चेयरमैन है पार्थ सारथी मुखर्जी। लंदन यूनिवर्सिटी ने निम्न में से किस प्रख्यात बॉलीवुड अभिनेता को लॉ एंड फिलांथ्रोपी में मानद डॉक्टरेट की उपाधि दी है? किसे? शाहरुख खान को। ऑप्शन सी सही उत्तर है। तो किस यूनिवर्सिटी ने दी है उसे आप ध्यान में रखिए, लंदन यूनिवर्सिटी ने। अब यहाँ पे एक चीज़ और नोट करिए, 2018 में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने शाहरुख खान को क्रिस्टल अवार्ड से सम्मानित किया था। 2014 में शाहरुख खान को फ्रांस का सर्वोच्च नागरिक सम्मान लीजन डी ऑनर भी मिल चुका है। 2005 में इन्हें पद्मश्री पुरस्कार मिला था।
पाँच अप्रैल को उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू ने कहाँ पर राष्ट्रीय हृदय रोग सम्मेलन 2019 का उद्घाटन किया? लखनऊ में इसका उद्घाटन किया। उत्तर प्रदेश की राजधानी है Lucknow. Sanjay Gandhi post graduate institute of medical science में इसका आयोजन किया जा रहा है। इस सम्मेलन में अमेरिका, जापान, दक्षिण कोरिया तथा सिंगापुर जैसे देशों के विशेषज्ञ भी भाग ले रहे हैं। राष्ट्रीय हृदय रोग सम्मेलन का आयोजन पहली बार उत्तर प्रदेश में किया जा रहा है। इसका उद्घाटन किसने किया उसे आप ध्यान में रखिए, उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू ने। अब हम यहाँ पे उत्तर प्रदेश के बारे में जान लेते हैं। सबसे पहले मैप देख लीजिए। ये रहा उत्तर प्रदेश। कितने राज्यों से सीमा टच करती है वो जानिए। बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड, यानी आठ राज्यों से इसकी सीमा टच करती है और एक केंद्र शासित प्रदेश से, वो है दिल्ली। नेपाल से भी इसकी सीमा टच करती है, यानी एक कंट्री से। उत्तर प्रदेश का गठन हुआ था 24 जनवरी 1950 को। क्षेत्रफल की दृष्टि से चौथे नंबर पे और जनसंख्या की दृष्टि से पहले नंबर पे है। साक्षरता दर है सड़सठ दशमलव छः आठ प्रतिशत, लिंगानुपात है नौ सौ बारह, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार। कैपिटल लखनऊ, मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ, गवर्नर हैं राम नाईक। लोकसभा सीट 80, राज्यसभा सीट 31, विधानसभा सीट कुल 404 है। एक सीट पर राज्यपाल मनोनीत करता है। विधान परिषद है जिसकी सीट की संख्या 100 है, जिलों की संख्या 75 है। भारत में सबसे अधिक लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा, विधान परिषद की सीट की संख्या उत्तर प्रदेश में ही है, ठीक है। और सबसे अधिक जिलों की संख्या भी उत्तर प्रदेश में ही है। मुख्य न्यायाधीश हैं गोविंद माथुर। नेशनल पार्क है Dudhwa national park, Chandraprabha wild life sanctuary, Hastinapur wild life sanctuary तथा Ranipur wild life sanctuary. Dam की बात करें तो रिहंद डैम गोविंद वल्लभ पंत सागर पर है, माता टीला डैम बेतवा नदी पर है। वर्ल्ड बैंक के नए अध्यक्ष कौन चुने गए हैं? कौन? डेविड मलपास। तो ये वर्ल्ड बैंक के अध्यक्ष बन गए हैं। Option A right answer. इससे पहले वर्ल्ड बैंक के अध्यक्ष कौन थे? वो थे जिम योंग किम। एक फरवरी 2019 को वो रिटायर हो गए। उसके बाद से एक्टिंग अध्यक्ष थी क्रिस्टलिना जॉर्जिएवा। तो अब पूर्ण रूप से अध्यक्ष बन गए हैं डेविड मलपास। डेविड मलपास जो हैं ये अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के आर्थिक सलाहकार भी रह चुके हैं। वर्ल्ड बैंक के बारे में जान लीजिए। इसकी स्थापना कब हुई थी? 1944 में। मुख्यालय वाशिंगटन में है। वाशिंगटन डीसी अमेरिका की राजधानी है। वर्तमान में इसके सीईओ यानी मुख्य कार्यकारी अधिकारी हैं क्रिस्टलिना जॉर्जिएवा और चीफ इकोनॉमिस्ट हैं वर्ल्ड बैंक के पेन्नी गोल्डबर्ग।
भारतीय उद्योग परिसंघ के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? विक्रम किर्लोस्कर बने हैं। ऑप्शन बी सही उत्तर है इसका। इससे पहले भारतीय उद्योग परिसंघ के अध्यक्ष थे राकेश भारती मित्तल, अब उनकी जगह विक्रम किर्लोस्कर बने हैं। 2019 से 20 के लिए ये अध्यक्ष बने हैं। ये किर्लोस्कर सिस्टम लिमिटेड के चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर तथा टोयोटा किर्लोस्कर मोटर के उपाध्यक्ष हैं। ऑप्शन सी में जो हैं उदय कोटक, इन्हें डेजिग्नेट प्रेसिडेंट बनाया गया है सीआईआई का, यानी भारतीय उद्योग परिसंघ का, और प्रेसिडेंट बने हैं विक्रम किर्लोस्कर, ध्यान में रखिए। उदय कोटक जो हैं ये कोटक महिंद्रा बैंक के संस्थापक और मैनेजिंग डायरेक्टर एंड सीईओ हैं। ऑप्शन डी में जो है टी वी नरेंद्रन, ये टाटा स्टील के मैनेजिंग डायरेक्टर एंड सीईओ हैं। इन्हें भारतीय उद्योग परिसंघ का उपाध्यक्ष बनाया गया है। तो इतनी चीज़ें आप नोट करके चलिएगा। अब चलिए सी आई आई के बारे में जान लीजिए। फुल फॉर्म इंग्लिश में होता है कन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री। स्थापना अठारह सौ पंचानवे में की गई थी। हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। महानिदेशक हैं चंद्रजीत बनर्जी। फीफा काउंसिल के सदस्य के रूप में चुने जाने वाले प्रथम भारतीय कौन बने हैं? तो फीफा काउंसिल के सदस्य के रूप में चुने जाने वाले प्रथम भारतीय बने हैं प्रफुल्ल पटेल। ऑप्शन सी सही उत्तर है इसका। इन्हें चार वर्ष के लिए नियुक्त किया गया है। 2023 तक ये फीफा काउंसिल के सदस्य रहेंगे। प्रफुल्ल पटेल जो हैं ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के अध्यक्ष हैं और इन्हें हाल ही में मलेशिया की राजधानी कुआलालंपुर में आयोजित उनतीसवें एशियन फुटबॉल कन्फेडरेशन कांग्रेस में चुना गया है फीफा काउंसिल के सदस्य के रूप में। अब फीफा का बात चल गया है तो इसके बारे में जान लीजिए। फीफा वर्ल्ड कप 2018 किसने जीता? फ्रांस ने। किसको हराकर? क्रोएशिया को हराकर। हाल ही में फीफा ने अपना रैंक जारी किया है, तो फीफा रैंक जारी किया है उसमें भारत को कौन सा स्थान मिला है? एक सौ एकवां स्थान मिला है। और इसी रैंकिंग में पहले स्थान पे कौन है? बेल्जियम, और दूसरे स्थान पे फ्रांस है। अब फीफा के बारे में जानिए। फुल फॉर्म होता है federation international de football association. इसकी स्थापना 21 मई 1904 को की गई थी। हेडक्वार्टर ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में है। वर्तमान में इसके अध्यक्ष हैं जियानी इन्फेंटिनो और वरिष्ठ उपाध्यक्ष हैं सलमान बिन इब्राहिम अल खलीफा। नेक्स्ट है, जर्मनी में आयोजित चौदहवें ग्लोबल स्लैग सम्मेलन और प्रदर्शनी 2019 में किस भारतीय कंपनी को global slag company of the year से सम्मानित किया गया है? टाटा स्टील को। ऑप्शन डी सही उत्तर है इसका।
ठीक है, जर्मनी में चौदहवां ग्लोबल स्लैग सम्मेलन और प्रदर्शनी 2019 का आयोजन किया गया था, इसे भी आप ध्यान में रखिए। चलिए अब जर्मनी और टाटा स्टील के बारे में जान लेते हैं। जर्मनी एक यूरोपियन कंट्री है और आप यहाँ पे देख सकते हैं ये है जर्मनी। इसी के पास में नीदरलैंड है, फ्रांस है, स्विट्जरलैंड है, बेल्जियम है, चेक रिपब्लिक, ऑस्ट्रिया, पोलैंड आदि मौजूद हैं। जर्मनी की कैपिटल बर्लिन, राष्ट्रपति हैं फ्रैंक वाल्टर स्टीनमियर, चांसलर हैं एंजेला मार्केल। दुनिया की 100 सबसे शक्तिशाली महिलाओं की लिस्ट में पहले स्थान पर हैं एंजेला मार्केल। मुद्रा यूरो। टाटा स्टील की स्थापना 1907 में की गई थी। हेडक्वार्टर मुंबई में है। वर्तमान में इसके चेयरमैन हैं Natarajan Chandrasekaran, MD and CEO हैं टीवी नरेंद्रन। निम्न में से किसे 2018 के लिए E S P N India multi sports award मिला है? दो लोगों को मिला है, नीरज चोपड़ा और पीवी सिद्धू को। पुरुष श्रेणी में नीरज चोपड़ा को और महिला श्रेणी में पीवी सिद्धू को, इसलिए ऑप्शन ए और बी दोनों सही है। इसी अवार्ड में E S P N come back of the year का अवार्ड मिला है साइना नेहवाल को। नीरज चोपड़ा का संबंध किस खेल से है? भाला फेंक से। पीवी सिद्धू और साइना नेहवाल का संबंध बैडमिंटन से है। ई एस पी एन जो है ये अमेरिका आधारित स्पोर्ट्स टेलीविज़न चैनल तथा स्पोर्ट्स प्रोग्रामिंग नेटवर्क है। नेक्स्ट है, मुंबई हाई कोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? तो मुंबई हाई कोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश बने हैं Pradeep Nandrajog. Option B right answer. Pradeep Nandrajog इससे पहले राजस्थान हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश थे, अब ये मुंबई हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश बन गए हैं। अच्छा, तो राजस्थान हाई कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश का पद तो खाली हो चुका है, तो एक्टिंग मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं राजस्थान हाई कोर्ट के? वो बने हैं मोहम्मद रफ़ीक। ऑप्शन ए में जो दिख रहे हैं टी बी राधाकृष्णन, ये हाल ही में कोलकाता उच्च न्यायालय के नए मुख्य न्यायाधीश बने हैं। ठीक है, टी बी राधाकृष्णन इससे पहले तेलंगाना हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश थे। अब तेलंगाना हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश जो कि एक्टिंग है कौन बने हैं? राघवेंद्र सिंह चौहान। नेक्स्ट है, हाल ही में भारत और किस देश के बीच सजा याफ्ता कैदियों के प्रत्यावर्तन के लिए एक संधि पर हस्ताक्षर किया गया है? भारत और ब्राजील के बीच इस संधि पर हस्ताक्षर किया गया है। ठीक है, ये दोनों देश कैदियों को अपने अपने देश हवाले करेंगे और ये कैदी बचा हुआ सजा अपने देश में काटेंगे। ठीक है, ब्राजील आंसर है, इसके बारे में जान लीजिए। ब्राजील साउथ अमेरिकन कंट्री है, लैटिन अमेरिकी कंट्री भी बोल सकते हैं। ये है ब्राजील।
कैपिटल है ब्रासीलिया, राष्ट्रपति हैं जेयर बोलसोनारो, मुद्रा का नाम है real. Chennai central railway station का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो इसका नाम बदलकर doctor M G Ramachandran central Chennai central railway station कर दिया गया है। डॉक्टर एम जी रामचंद्रन जो हैं ये तमिलनाडु के पूर्व मुख्यमंत्री हैं और ऑल इंडिया अन्ना द्रविड़ मुनेत्र कड़गम के संस्थापक भी हैं डॉक्टर एम जी रामचंद्रन। गृह मंत्रालय ने इसकी मंजूरी दे दी है, यानी इस स्टेशन का नाम बदल गया है। इसकी मंजूरी किसने दी है? गृह मंत्रालय ने। विकास और शांति के लिए अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है हर वर्ष 6 अप्रैल को। ऑप्शन ए सही उत्तर है इसका। इस वर्ष का विषय क्या है, यानी थीम क्या है, वो मुझे मिला नहीं है। अगर आप लोगों को पता है तो नीचे कमेंट में ज़रूर लिखना। अच्छा, अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस 6 अप्रैल को मनाया जाता है। भारत में राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? 29 अगस्त को मनाया जाता है। ठीक है, तो ये था हमारा आज का करंट अफेयर। वीडियो पसंद आया है तो एक लाइक और जो भी स्टडी ग्रुप हैं आपके डिवाइस में शेयर जरूर करना। अब चलिए लास्ट वीडियो का आंसर बता देता हूँ। पहला क्वेश्चन था, जे एल एल इंडिया द्वारा हाल ही में जारी होम परचेज अफोर्डेबिलिटी इंडेक्स 2018 में सबसे सस्ता आवासीय बाजार कौन सा है? सही उत्तर था हैदराबाद। सभी लोगों ने आंसर सही दिया था। दूसरा क्वेश्चन था, अब्दुल हामिद निम्न में से किस देश के राष्ट्रपति हैं? इसका भी आंसर सभी लोगों ने सही दिया था, बांग्लादेश के राष्ट्रपति हैं। अब चलिए आज का क्विज करता हूं जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट में लिखना है। पहला क्वेश्चन है, निम्न में से किसने 1350 लाइट ऑप्स के साथ लाइट पेंटिंग फोटोग्राफी में Guinness book of world record में नाम दर्ज किया है? दूसरा क्वेश्चन है, 5 अप्रैल 2019 को कौन सा राष्ट्रीय समुद्री दिवस मनाया गया? दोनों का आंसर नीचे कमेंट में जरूर लिखिएगा। और जो लोग पहली बार आए हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि जो भी वीडियो आएगा उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा।